दोनों की जोड़ी की बात करें तो सुहाना के केरेक्टर में रागिनी ने तो कमाल ही किया था इसी एक आरो प्रोमो केरेक्टर में जोड़ी नजर आया थी जहां पर लोग इस टोड़ी के दिवाने थे और एक बार फिर से जोड़ी कमबैक कर रही है यानि कि सुहाना की हो जाती है डित और जैशोनी यानि कि हमारे प्यारे इसान कश्यप जो कि अब सुहाना की यादों में रह रहे हैं और वो दूसरी साधी नहीं करना चाहते हैं कुछ इस तरीके से स्टार्ट होने वाली है कहानी जिसको लेकर फैंस काफी जदा एक्साइड़ हो रहे हैं लेकिन वहीं बात करी जाया तो सुहाना को लग देखना चाहते थे तो ऐसे में सुहाना का डबल रोल दिखाया जाएगा या फिर सुहाना कुछ इसी तरीके से पूरी शो में नजर आने वाली है ऐसे ही परचाई के तरहां वो इशान का साथ निभाने वाली है या फिर हो सकता है कि जैसा आप जानते होंगे स्टोरी स्टार्ट की गई है कुछ अलग तरीके से इसमें शो में स्टोरी दिखाई जाएगी तो ऐसे में क्या यहां पर सुहाना यानि रागनी खना एक नया रोल प्ले करने के लिए एंट्री कर रही है कि यहां पर उनका सुहाना का करेक्टर नहीं होगा कुछ और करेक्टर होगा इससे तो फिलहाल प्रोमो से तो यह साप सावित हो रहा है कि यहां पर सुहाना के करेक्टर में रागनी खना नजर नहीं आने वाली है खुआ हैं और यहां पर वो उनको साधी के सजेशन दे रही है जह दूसरी साधी करने के लगन जैसा कि आप देखा होगा आप लोगों ने प्रोमो में इशान ने साफ साधी से मना कर दिया है तो वो सुहाना की यादो में जिनदा है सुहानों की यादो में रह रहे हैं आ dentist झाल झाल